हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ तन्वी सूद आपका स्वागत हैं हमारे चैनल में सोनी टीवी पर टेलीकास होने वाला शो कौन बनेगा क्रोड पती का सीजन ग्यार आप जल्द ही खतम होने वाला है आज यानी शुकरवार को इस शो का आखरी एपिसोड आएगा हाली में इस एपिसोड का प्रोमो सामने आया था जिसे लोग काफी पसंद कर रहे हैं अब जैसी ये हर कोई जानता ही है कि शो की एक परंपरा है कि हर शुकरवार को एक करमवीर कंटेस्टन सेट पर होता है वही इस बार आने वाली है करमवीर कंटेस्टन सुधा मुर्ती जी आखिर कौन है सुधा नरायन मुर्ती जी जिनके पैर खुद अमिताब बच्चन ने छुए सुधा नरायन मुर्ती जी ने 60,000 लाइबरीज, धेरो स्कूल्स, 16,000 से जादा शौचाले का निर्मान करवाया है सुधा जी ने समाज के लिए क्या काम किये हैं वो आज हमें एपिसोड में देखने को मिलने वाले हैं सुधा जी ने बताया कि इंजिनेरिंग की पढ़ाई के दुरान वो एक ऐसी अकेली रड़की थी जो 599 लड़कों के बीच इंजिनेरिंग की पढ़ाई कर रही थी बता दे सुधा जी बैंगलॉर की रहने वाली हैं उन्होंने करनड और माराथी फिल्मों में भी काम किया है सुधा जी पहली फिमेल इंजिनेर थी जिनने टार्टा इंजिनेरिंग एंड लोकोमोटिव कंपनी के लिए चुना गया था उन्होंने दो ट्रेवलोक्स, दो टेक्निकल बुक्स, छे नौवल्स, तीन एजुकेटिव बुक्स लिखी हैं वो इनफॉसिस के को फाउंडर नरायन मुर्ती जी की पत्मी है वही हाली में अमिता बचन ने ब्लॉक के जरिये सुधा जी की तारिफ करतो है लिखा इन फॉसिस बनाने में जिन्होंने ना सिर्फ पती का हाथ बटाया बलकि दुनिया के लिए मदद का हाथ भी बढ़ाया हमारा फाउंडेशन समाज के स्तर में जो नीचे होते हैं उनको उपर लाने में हम मदद कर रही हैं वैसे आप आज के एपिसोड देखने के लिए कितने एक्साइटिर हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और चोटे परदे से जोड़ी तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहें ये तो में हमें तो की नीचे हैं तो ओन के लिए ज़एं हैं और रखव पारेस नीचे भी ज़एं ये मैं हो तो इंशनल थे बत्तेकिंग और बत्राँएं ग्रफ इन शवा ज़एं वट दूदकेड विए लिए लाई दिए लाफ तान कि एंशने किस्ते हम एक भी किस्ट कि विंग छिन लिचा एंगान का caliber अबने इसे लिए खस्ति जान की विजभ इसा क्वण प पर फॉट टाज मूर रियो खिंगिवल्ट कि अभिडिए इस इसमें आपक।। अग अपमक्रान पर अपर वात्यान मैं पान। झाल, प्रदेश में अच्छा रेक्राइब नचेमा जारे म पर प्रणा रेखानी से भी शाहते पालूर्ट फेटी जारे लिए प्रम डेक्राइब ट्रेंशा समय कोरेष्टे से लिए्खस्ष्टेश जाइए लेपड़ खिए that of course is the first reason the other of course is how is this show going out to the audience and in particular the audience that comes and sits here I feel that they are the ones that provoke me that motivate me when I walk on and they cheer and they scream with each victory that the contestant wins कि झाले छो उन्हान उन्हान एक्री ऑना लीप उन्हान लुट्टाइंट करूउ और रूचास्टन अग्रॉटन लुट्ताइशों। these are some of the emotions that go through, for Karamvheel I've just been saying that some of our Karamvheels have been just unbelievable examples and they've been very moving for me particularly because I've lived with a lot of them and their stories, we've had women who've been attacked, had acid attacks and have still continued to come here and narrate their lives it's not easy for a woman to do that, we've had people whose sons and whose children have thrown them out of the home and this gentleman has gone and picked them up and given them some kind of respect, it's unbelievable to know that in today's world there are children that are able to do this and yet how wonderful that there are some people out there who are caring and look after them. We've had some great award winners, international award winners who worked for children and protecting children from child labour, we've had people who have worked in the city like Banaras and helped young girls from prostitution, all these stories are just so emotional and so motivating that I must admit that I must admit that every time I go back at night after finishing this it remains with you for a very long time and many a times I find it reflected in some of the things that I do or I hope that many do, there are many people that actually watch one of our shows and get so impressed that they write in and they actually seek to know whether they can be of some assistance, they can have and help. That's just wonderful as a show and it's wonderful as a channel for them to think that we should have elements like this in our show so that it motivates a lot of the people. It's not just one or two people, it's when a lot of people in the country step out and want to help, it makes a lot of difference. It's like if there's a crisis, we've had martyrs, we've had farmer situations who are committing suicide, we've had floods and devastation in Keral and Maharashtra and Urisa and Bengal and Bihar and it's just wonderful that when one person makes an initiative that a lot of people just want to copy him and want to join in together to see whatever they can do. Yes, the government does a lot but it's just wonderful to see a collective effort coming in and that's what I find when I play Tarantali is that I find a lot of people collectively, I had somebody from America who is on my fan mail when they saw the farmer issue or the girl child issue actually write in and say, how can I make a contribution, how can I make a contribution, I don't earn much but can I just give five hundred dollars. I mean it's just that little motivation and that initiative that comes from these people that shows that something is going inside their hearts and minds for them to be able to do something like this. So that's what's really very interesting for me and motivating for me. And sir, at 76 where do you find the passion and energy to work so hard? Sorry? At 76 where do you find the passion and energy to still work so hard? I got to do a job. I got to do a job. It's another job. It's tough getting a job these days, you know. Yes, sir. Check. Amit, sir. Sir? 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 Sorry. Namaskar. My name is Ankita Tiwali. My name is Ankita Tiwali. I was the first time in my career. So I told you very much that this season 3 of course has been hosted for you. Sir, my first question is, My question is, the tagline of this topic is, keep up. Keep up. Keep up. So let's say, let's say, let's say, let's say, let's say, why are you talking about this topic? Isbar's tagline? Yes, sir. They have made a tagline, ask them. I don't care about it. I don't care about it. I do this work. I do this work. I, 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 तो यह तो किसी और से पूछना होगा कि मैं इन्वाल्ड हूँ या नहीं हूँ कि अगर यह बताएंगे तो फिर पता चलेगा कि अगले साल हमको नौपरी मिलेगे कि नहीं इसमें मेरा कोई योगदान नहीं बड़ अजय अतुल जी बहुत ही प्रख्यात संगीतकार और संगीत निर्देशक है इस बार यह काम उनको दिया गया और उन्होंने मैसेडोनियन फिलामानिक औरकस्टर के सयोग से जो हमारी सिखनेचर प्यों ने उसे बनाया है बहुत ही भारी भरकम लगती है और सुनने में अच्छा लगता है आपने सुना होता है सर आपसे सवार है मेरा नम दिवी ठाब कुरे आपने कितना बदलावा है सर दाड़ी बढ़ गई है तो यह उमर बढ़ गई है वजद बढ़ गया है वह जब प्रशन आता है तो हमें पता चलता है और फिर कभी समाज में बैठते हैं अपने यारण दोस्तों के साथ तो उनके साथ हम बोलते हैं कि तुमको पता है कुछ यह ऐसा होता है तो तो नहीं पता हूं तो हमारी जो है जिग्यासा बढ़ जाती हमारी नॉलिज बढ़ क्या इस प्रोड़ में अपच्छा आता है यह उनके साथ बोलते हैं टो तो मैं इसे पुछेवरा में भीष्पस्नी रखता हूं